Hello guys, welcome back to my channel Lata's garden and vlog. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं मासरोज यानी कि portulaca और purslane में ऐसी कौन सी फर्टिलाइज़र देना चाहिए जिससे कि आपके purslane और मासरोज में भर भर के फ्लावर आएँगे। तो आज के इस वीडियो में मैं वही फर्टिलाइज़र बताने वाली हूँ और इसके कुछ केयर टिप्स बताऊँ। आप लोग वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं पहले सबसे पहले purslane दिखा रही हूँ, जिसमें अभी की बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है, देख सकते हैं। इसमें भर भर के फ्लावर आए हैं, येलो कलर के purslane हैं और ये बहुत ही पुराना ये है, पिछले दो साल का है ये, जिसमें अभी भी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है। और ये मेरे टेरिस में था ऊपर में, और यहाँ पर देखिए रेलिंग में लगा हुआ है कुछ हैंगिंग पॉट्स, उसमें भी purslane है, उसमें भी बहुत अच्छी सी इसमें फ्लावरिंग हो रही है अभी। नए नए बर्ड्स भी बने हैं और बहुत ज़्यादा इसमें अभी फ्लावर आ रहे हैं। तो इसमें मैं ऐसी कौन सी चीज़ डालती हूँ तो वही मैं आगे वीडियो में बताऊंगी। और यहाँ पर देखिए ये है पर्पल हार्ट के प्लांट, इसमें भी अभी अभी फ्लावरिंग हो रही है। देखिए एक दो फ्लावर इसमें आए हैं। तो purslane में तो बहुत ज़्यादा ही फ्लावरिंग हो रही है अभी, और बारिश का मौसम चल रहा है। और इधर देखिए फ्रेंड्स, चलिए अब मैं बाहर के क्या गार्डन में आ गई हूँ, अपने जो बाउंड्री के नीचे जो लगा है देख सकते हैं, यहाँ पर भी purslane लगा है और मॉर्निंग ग्लोरी भी इसमें यहाँ पर चढ़ा हुआ है, तो उसमें भी फ्लावर आए हैं। ये देखिए येलो कलर के यहाँ पर purslane, इसमें दो तीन हैंगिंग पॉट्स हैं और जिसमें purslane लगा हुआ है। और यहाँ पर देखिए एक में रेड कलर का लगा है, ये देखिए इसमें भी अभी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है। तो यहाँ पर इसमें बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग हो रही है, उसका तो दो रीज़न है। सबसे पहला रीज़न तो जो मुख्य इसमें भूमिका निभाती है वो है सनलाइट की। इसमें डायरेक्ट सनलाइट पड़ती है, इसे ये सन लविंग प्लांट है, इसे सूर्य की रोशनी बहुत ही पसंद है। देख सकते हैं इसमें सुबह के आठ बजे से लेकर दोपहर के तीन बजे तक यहाँ पर धूप पड़ती है, इसलिए देख सकते हैं इसमें बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग हो रही है। और आप इसी प्लांट को अगर छाया में रख दोगे तो वहाँ पर फ्लावरिंग कम होगी। और ये देखिए ये, और इसे आप छाया में रखे हो तो वहाँ पर इसमें पौधों की ग्रोथ तो होगी अच्छी, लेकिन उसमें बर्ड्स नहीं बनेंगे और फ्लावर भी नहीं आएंगे। इसलिए इसे हो सके तो बहुत ज़्यादा धूप वाली जगह पर रखें, छाया से अभी दूर ही रखें।
अलग है फिर से डालना पड़ेगा।
और यहाँ पर देखिए इसमें जो लगा है purslane, उसमें तो देख के बहुत ही खुशी हो रही है।
वाह, अच्छा दिख रहा है।
देख सकते हैं इसमें फ्लावर ही फ्लावर नज़र आ रहे हैं। इसमें हर शाखा में देखिए, हर ब्रांचेस में इसकी फ्लावर आए हुए हैं और जिसमें नहीं आए हैं उसमें बर्ड्स बने हुए हैं। ये ऊपर में था टेरिस में, तो इसमें बहुत ज़्यादा पर्याप्त मात्रा में धूप मिल रही थी। तो एक मुख्य कारण वही है कि इसे बहुत ज़्यादा धूप पसंद है। अगर आप इसे धूप में रख रहे हो तो इसमें ज़्यादा ही फ्लावर आएंगे। तो इस तरीके से आप भी अपने purslane और portulaca को ऐसी जगह पे रखो जहाँ पे बहुत ज़्यादा धूप आती हो।
और दूसरा केयर की बात की जाए तो फिर देखिए इसमें जो पुराने फूल हैं, जो फूल सूख रहे हैं, फूलने के बाद उसको निकालते रहना चाहिए, तभी इसमें नए बड्स बनेंगे और फिर फ्लावरिंग होगी। और तीसरे केयर की बात की जाए तो फ्रेंड्स, इसकी जो मिट्टी है आपको वेलड्रेन ही लेना चाहिए ताकि पानी छन के निकलता रहे, गमले में रुके ना, और मिट्टी हल्की सी मॉइस्चर रहना चाहिए और इसमें ज़्यादा पानी इसको देने की ज़रूरत नहीं है। इसकी जो मिट्टी है वो थोड़ा सा गीला रहना चाहिए और मिट्टी चेक करके ही पानी दीजिए। बहुत ज़्यादा गीला है तो उसमें पानी नहीं देना चाहिए और प्लांट के गलने का डर रहता है। तो देखिए इस तरीके से मेरे गार्डन में purslane जहाँ जहाँ पर है उसमें फ्लावर आए हैं, जहाँ जहाँ रखी हूँ मैं उसको दिखा रही हूँ। और अब बारी आती है फ्रेंड्स, देखिए यह है portulaca, मास्रोस भी कहते हैं इसको। तो इसमें भी बहुत अच्छे अभी भर भर के फ्लावरिंग हो रही है, देख सकते हैं। और इसमें चार कलर के फ्लावर है इस गमले में खिलते हैं, चार कलर है, लेकिन आज दो ही कल, एक ही कलर खिला हुआ है। जो मैं शुरू में दिखाई उसमें चार कलर के फ्लावर आए हैं। ये कल का वीडियो है, लेकिन आज और मैं वीडियो बनाई हूँ जो शुरू में ऐड की हूँ उसमें चार कलर है। तो इस गमले में चार कलर के मासरोज हैं। तो सबसे पहले इसकी केयर की बात की जाए तो फ्रेंड्स, इसकी जो फ्लावर है जो सूख गए हैं, फूल के सूख रहे हैं, उसको निकाल देना चाहिए। ये देखिए इस तरीके से। और इसमें सेम वही फर्टिलाइज़र देना है जैसे कि मैं purslane में भी देना है और इसमें भी देना है, अभी बताऊंगी। और दूसरा इस मार्सरोज में ध्यान रखने की बात है फ्रेंड्स, इसकी भी मिट्टी वेलड्रेन ही ले और बिल्कुल पानी इसमें रुके ना। और ये बहुत ही हार्डी प्लांट है फ्रेंड्स, और ये गर्मी में भी बहुत अच्छे से सर्वाइव करते हैं। इसको बस थोड़ा-थोड़ा पानी चाहिए और बहुत कम केयर में भी आसानी से ये सर्वाइव कर जाता है। तो देखिए इसमें ऑरेंज कलर के खिले हैं, बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं और इसमें हर ब्रांचेस में अभी बर्ड्स बने हुए हैं। और इसका वही रीज़न है फ्रेंड्स, इसे पर्याप्त धूप मिल रही थी, इसके कारण इसमें बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग हो रही है। और दूसरी जो सबसे मुख्य कारण है इसमें फ्लावर आने का, तो वो लिक्विड फर्टिलाइज़र। और लिक्विड फर्टिलाइज़र हम इसलिए देते हैं क्योंकि इसके बहुत घने होते हैं और इसे गुड़ाई भी करते नहीं बनता है, इसलिए लिक्विड फर्टिलाइज़र इसमें देना ही ज़्यादा अच्छा रहता है। तो वह लिक्विड फर्टिलाइज़र है फ्रेंड्स चाय की पत्ती, जिसे हम यूज़ कर चुके हैं। चाय की पत्ती उसको अच्छे से धो लें और धोने के बाद सुखा दें। उस सुखाने के बाद उसको पानी में घोलकर एक दिन पानी में भिगा कर रख दीजिए। फिर दूसरे दिन उसको, उस लिक्विड को हम portulaca और मासरोस में डाल सकते हैं। और डालने के बाद इसका रिज़ल्ट इतना अच्छा मिलता है फ्रेंड्स, आप देख ही रहे हैं, इसमें फ्लावर ही फ्लावर नज़र आएंगे। कहीं पर भी मतलब बर्ड्स नहीं है, कोई भी डाली में ऐसी बात नहीं होगी, बहुत ज़्यादा इसमें फ्लावरिंग होगी। क्योंकि इन दो तीन गमलों में मैं भी डाल के देखी हूँ जिसका ये रिज़ल्ट मुझे मिला है। और इसकी कुछ कटिंग लगा रही हूँ जो बहुत ही आसानी से इसकी कटिंग लग जाती है और बहुत ही ईजिली ग्रो भी हो जाता है बिल्कुल कम केयर में। तो ये देखिए, और यहाँ पर मिट्टी को मैं गुड़ाई कर दी और इस पार्ट में पहले से लगा हुआ था, लेकिन जिस, जो इसमें लगा है उसमें वाइट कलर के फ्लावर आते हैं और वो वाइट कलर के purslane जैसे होते हैं उसमें। और मैं इसकी कटिंग लगा रही हूँ। देखिए इसमें थोड़ा सा इसकी कटिंग ले लेंगे छोटी सी, छोटे छोटे, और उसको इस छोटे से पार्ट में मैं लगा रही हूँ। तो देखिए कुछ ही दिन में पूरा गमला भर जाएगा, बहुत जल्दी ये फैलता भी है। और ये देखिए इस तरीके से ऐसे इसको लगा देना है। और फ्रेंड्स, portulaca के लिए और दूसरा और purslane के लिए दूसरा जो फर्टिलाइज़र है वो है केले के छिलके। आप केले के छिलके और चाय की पत्ती को दोनों को दो दिन तक पानी में डुबा के रखना है। उसके बाद तीसरे दिन हम उसे छान कर इसमें portulaca और मासरोस में देंगे तो बहुत ज़्यादा उसमें फ्लावरिंग होगी, पूरा गमला फूलों से भर जाएगा। तो यही दो आज फर्टिलाइज़र मैं इसमें बताई हूँ, जिसका रिज़ल्ट आप देख रहे हैं। इसमें बहुत अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है purslane में भी और portulaca दोनों में आप ये फर्टिलाइज़र उपयोग कर सकते हैं। और ये दोनों साल भर फूल देने वाला प्लांट है फ्रेंड्स, इसे अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें। और फ्रेंड्स, जो भी मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। और आज की मेरी ये वीडियो आप लोग को कैसी लगी? और फ्रेंड्स, एक और रिक्वेस्ट है, आप लोग वीडियो पूरा देखिएगा प्लीज़। और देखने के बाद आप लोग भी कुछ सजेशन दिया कीजिए कि आप लोग अपने गार्डन को किस तरीके से मेंटेन करके रखते हैं, किस तरह से केयर करते हैं। तो यही सब बातें आप लोग कमेंट में कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आज के जो वीडियो मैं बताई हूँ purslane और portulaca, तो ये दोनों में आप ये वाला दोनों फर्टिलाइज़र दे सकते हैं, केले के छिलके का और चाय की पत्ती का अलग-अलग भी डाल सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से फ्लावर आए हैं। देखिए वाइट कलर है, ऑरेंज कलर है और पिंक कलर है और वहाँ पर रेड कलर है। इसमें चार कलर के इसमें एक ही गमले में लगा हुआ है। तो बहुत ही अच्छा अभी फ्लावरिंग हो रही है फ्रेंड्स। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.